एक विदेशी जो नेता आई है और एक हवा हवाई, जनता उब चुकी है।
हम्म। अच्छा।
ये हवा हवाई नेता से दस साल में ये बर्बाद कर दिया पूरा जिला को।
हम्म। हम्म।
जब पाँच महीना करीब होता है चुनाव का, तब वो कहीं सतुई घोरने लगता है, अपने आदमी को पिलाने लगता है, कहीं चाउमीन बनाने लगता है।
हम्म। हम्म।
यही नेतागिरी कर रहे हैं। मोदी जी से बर नहीं और उड़ी तेरा खर नहीं, जनता का यही आवाज़ उठ रहा है।
हम्म।
रघुवंशी प्लस यदुवंशी ठीक है, इस बात को हम मानते हैं, लेकिन चोकर बाबा को भी आप कम मत समझिए।
हम्म।
चोकर बाबा हर जाति में घुसे हैं, वो चाहे रघुवंशी हो या जदुवंशी हो या पिछड़ा हो या अति पिछड़ा हो या दलित हो या महादलित हो या सामान्य वर्ग का लोग हो, सभी में चोकर बाबा हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर हम चुनाव जीतते हैं, हमारा हमको आशीर्वाद जनता देती है, तो सबसे पहले वो पैसा को लौटवाने का काम करूँगा और इंटरेस्ट के सहित लौटवाऊंगा।
चलिए ठीक है।
<clears throat> और जो बंद पड़ा है उसके फैक्ट्री में जितना जगह ज़मीन है, अगर चीनी मिल प्रयास करूँगा, अगर नहीं हुआ तो कोई ना कोई फैक्ट्रियाँ लगवा कर और उसमें छात्र नौजवान को, सारण के छात्र नौजवान को नौकरी दिलवाने का काम करूंगा।
हम्म। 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 हम्म।
हम हराने के लिए थोड़ा लड़े हैं, हम जीतने के लिए लड़, लड़ रहे हैं।
हम्म।
और चार जून को जानकारी होगा जो हम हराने के लिए लड़े हैं कि जीतने के लिए लड़े हैं।
हम्म। हम्म।
आप लोग हवा हवाई को छोड़कर और धरातल के नेता में ने, नेता को चुनिए और नेता नहीं लीडर को चुनिए।
हम्म। हम्म।
नेता का मतलब जो जो कहता है वो करता नहीं, वो कभी नहीं करेगा।
हम्म।
और लीडर वही होता है जो नीडर, उसको डर भय नहीं होगा, वो वही लीडर है।
हम्म। हम्म।
चोकर बाबा डरने वाले नहीं है।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, बिहार में 40 लोकसभा सीटों पर दंगल शुरू हो चुका है। एनडीए और इंडिया गठबंधन अब आमने सामने की लड़ाई लड़ने को तैयार हैं, लेकिन इन सब के बीच कुछ ऐसे दावेदार हैं जिन्होंने मुकाबले को कई सीटों पर त्रिकोणीय बना दिया है और उसी में से एक सीट है saran loksabha सीट, जहां से बीजेपी के सांसद हैं राजीव प्रताप Rudy, फिर से मैदान में उतर गए हैं, ताल ठोक रहे हैं। चुनौती देने के लिए इंडिया गठबंधन से आरजेडी खेमे से लालू यादव की बेटी Rohini आचार्य मैदान में हैं, लेकिन इन दोनों की लड़ाई में तीसरा नाम भी है और नाव छाप सिंबल से मैदान में है चोकर बाबा, जो कि अमनौर से बीजेपी के पूर्व विधायक रहे हैं, लेकिन इस बार कड़ी टक्कर देने के लिए लोकसभा के मैदान में उतरे हैं। अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहला सवाल तो यही रहेगा, लोकसभा चुनाव, Rudy जी, Rohini आचार्य जी और आप भी मैदान में हैं, कितना चुनौती देख रहे हैं?
देखिए, जनता सबसे पहले तो मैं आपको और आपके पूरे परिवार इसमें सगा संबंधी सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ और जनता भी, जनता जनार्दन आपके चैनल के माध्यम से देख रहे हैं, उनको भी कोटि कोटि धन्यवाद दे रहा हूँ।
हम्म।
देखिए, ये जो एक विदेशी जो नेता आई है और एक हवा हवाई, जनता उब चुकी है।
हम्म। अच्छा।
ये हवा हवाई नेता से दस साल में ये बर्बाद कर दिया पूरा जिला को।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और धरातल का नेता खोज रहा है जनता, और जनता के कहने पर हम ही लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं और जनता खोज रहा है कि हमको पाँच साल का एमपी चाहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और वो हमेशा ठगा हुआ जो महसूस कर रहा है, वो पाँच साल के लिए चुनकर भेजता है और वो नेता पाँच महीना का हो जाता है। जब पाँच महीना करीब होता है चुनाव का, तब वो कहीं सतुई घोरने लगता है, अपने आदमी को पिलाने लगता है, कहीं चाउमीन बनाने लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यही नेतागिरी कर रहे हैं। आज तो मैंने अब क्या हम कहें, हमको देखकर ताजुब हो रहा है। गमछा लेकर चलते हैं और उनका आदमी जाकर दस बीस को, को गमछा धराते हैं, जाएंगे तो माननीय सांसद को आप लोग स्वागत कीजिएगा, और लोग स्वागत करता है और वही गमछा फिर दस बीस आदमी को वो बांट रहे हैं।
हम्म। हम्म।
यही तो आज का राजनीति कर रहे हैं वो
हम्म। अरे तो यही राजनीति करके चुनाव तो लगातार जीत रहे हैं ना।
लगातार। ये, ये राजनीति फर्स्ट बार कर रहे हैं और ऐसा फर्स्ट बार कर रहे हैं।
अच्छा। अच्छा, इसके पहले कौन सा राजनीति करते थे?
ज, ज, जैसे पहले तो मोदी जी के नाम पर राजनीति कर रहे थे, अब कि मोदी जी के एथी में लोग आने वाला नहीं है।
हम्म।
अब इनका मोदी जी से बर नहीं और Rudy तेरा खर नहीं, जनता का यही आवाज़ उठ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप एक ठो छपरा में कचरा का बहुत अंबार लगा था और उस कचरा को उठवा कर और अरना जो चीनी मिल का जमीन मैंने पड़ा हुआ है उसी में कचरा का अंबार लगा दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लोग कहता है ये विद्वान माने एमपी है, विद्वान है, बहुत शिक्षित है।
हम्म।
हम भी सुनते हैं ये विद्वान है, शिक्षित है।
वो तो है
अगर हमारे हाथ में पाँक लग जाएगा तो क्या पाँक से पाँक धोआएगा?
हम्म, पहले थे। हम्म। नहीं।
उसके लिए तो पानी चाहिए।
हम्म।
अगर उसको उठाकर फेंकाना फेंकना है तो कहीं जंगल झाड़ी में, दियर में, जहाँ गांव नहीं है, आदमी का बस्ती नहीं, वहाँ ना फेंकवाना चाहिए। उसमें सरासरी इनका दोष है और इन्हीं के चलते यहाँ अरना आया है और अंबार लगा है। वहाँ के इर्द गिर्द के चौफेरा का जनता बौखला गया है और वो आने वाले समय में बीस मई को हिसाब इसका हिसाब चुकती करेंगे।
हम्म। लेकिन लोग तो कहते हैं सारण में यदुवंशी बनाम रघुवंशी होता है, आप तो दूसरे समाज से हैं, कैसे टक्कर दीजिएगा जब ये जात की राजनीति में कितना फिट अपने आप को वहां पे आप देखते हैं?
देखिए, रघुवंशी प्लस यदुवंशी ठीक है, इस बात को हम मानते हैं, लेकिन चोकर बाबा को भी आप कम मत समझिए।
हम्म।
चोकर बाबा हर जाति में घुसे हैं, वो चाहे रघुवंशी हो या यदुवंशी हो या पिछड़ा हो या अति पिछड़ा हो या दलित हो या महादलित हो या सामान्य वर्ग का लोग हो, सभी में चोकर बाबा है।
हम्म। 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 हम्म।
अभी मूड बना लिया है जो चुपचाप नावे छाप,
अच्छा।
नहीं, एक तरफ Rudy जी के लिए नीतीश कुमार प्रचार करेंगे, मोदी जी प्रचार करेंगे, केंद्रीय मंत्री आएंगे, rohiniacharya के लिए तेजस्वी यादव उतरेंगे, मुकेश सहनी उतरेंगे, लालू यादव उतरेंगे। आपके लिए कौन है? आप किसके साथ हैं? कौन आपका प्रचार
<clears throat> हमारा प्रचार प्रसार देव में देव महादेव कर रहे हैं, शिव जी हमारा प्रचार प्रसार कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और माननीय नीतीश कुमार या ऊपर से जितना भी नेता आएंगे वो गरीबों के यहाँ नहीं जाते हैं। वो लोग जब चुनाव सामने आता है उसी वक्त उन लोगों का फ्लाइट उड़ता है और जाकर अपना मुलावा दे देता है लोग और इसके बाद फिर अपना दिल्ली पटना रहता है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन किसी के दुख में सुख में शादी में विवाह में chokar baba ही जाने का काम करता है।
हम्म।
और पूरा जनता मूड बना लिया है कि नहीं अब की बार chokar baba निश्चित चुनाव जीतेंगे।
हम्म। हम्म। ले, लेकिन अब तो rohiniacharya हैं, अगर Rudy जी को नहीं चुनेंगे तो rohiniacharya हैं। बता पूरा एकदम लालू यादव की बेटी हैं, सहानुभूति लहर भी है, पिता के लिए किडनी दान किया तो कि पूरा जनसंपर्क कर रही है, भीड़ भी खूब उमड़ रहा है, उसको कैसे देखते हैं?
चुनाव निश्चित हम चुनाव जीतेंगे।
हम्म।
आने वाला समय में जब पाँच तारीख मई आ जाएगा तब आप देखिएगा, जैसे शिव जी का बाराती निकला था, अनहरा लंगड़ा लूझा कोढ़िया और हरा बिरनी सांप गोजर सब लड़िया गया था, सेम वही होने जा रहा है अब के चुनाव में।
हम्म। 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 ए, लेकिन लालू यादव की परंपरागत सीट रही है, पहला बार जब सांसद बने वहीं से बने, बेटी को उतारे हैं तो सोच समझ कर उतारे होंगे। इस बार तो इंडिया गठबंधन है, माले वाले भी साथ हैं, आसान होगा आपके लिए चुनाव?
सब साथ है, लेकिन हमारे महादेव के सामने आज तक कोई नहीं टिका है और नहीं टिकेगा।
हम्म। हम्म।
हमारा गुरु का यह है और वही हमारे साथ है, उन्हीं के ऊपर भरोसा है और चुनाव में जरूर जीत कर और दिखाऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जनता <clears throat> जनता चाहता है, जो जनता हमेशा कहता है जे बाबा हमनी का हमेशा जितौले बानी स, लेकिन कहियो जीतल नहीं स, अब की हमनी का मूड बना ले बानी स, अब की हमनी का जीतम स।
हम्म। तो chokar baba इस बार नामांकन भरने जा रहे हैं, वो पीछे नहीं हटने वाले हैं।
तीस अप्रैल को हमारा नामांकन होगा।
हम्म। तीस अप्रैल तारीख भी तय हो चुका है।
तीस अप्रैल डेट निश्चित हो गया है, तीस अप्रैल को नामांकन होगा।
कितना भीड़ जुटा लीजिएगा?
<laughs> अब तो <clears throat> भीड़ देख रहा है तो जब शिव जी का बाराती निकलेगा तो उसमें हम क्या कहें कितना जुटेगा, वो तो तीस तारीख को बुझाएगा जो कितना भीड़ है।
आजकल तो सब कोई भीड़ ही देख रहा है। हम्म। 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 और क्या क्या मुद्दा होगा? जनता के बीच जा रहे हैं, किन मुद्दों को और उठा रहे हैं?
देखिए, हमारा प्रथम मुद्दा है चीनी मिल।
हम्म। और वो तो वर्षों का मुद्दा है।
हाँ, और उस चीनी मिल में चार लाख साठ या पैंसठ, चार करोड़ साठ या पैंसठ लाख किसानों का बकाया है उसका अभी तक अट्ठाईस या उनतीस साल हो गया।
अभी तक। हम्म। हम्म।
साढ़े चार करोड़ के लगभग मजदूर का भी बकाया है। मोटा मोटी दोनों मिलाकर नौ करोड़ रुपया बकाया है।
हम्म।
मेरा सबसे प्रथम मुद्दा होगा कि अगर हम चुनाव जीतते हैं, हमारा हमको आशीर्वाद जनता देती है, तो सबसे पहले वो पैसा को लौटवाने का काम करूँगा और इंटरेस्ट के सहित लौटवाऊंगा।
चलिए ठीक है।
<clears throat> और जो बंद पड़ा है उसके फैक्ट्री में जितना जगह जमीन है अगर चीनी मिल प्रयास करूँगा, अगर नहीं हुआ तो कोई ना कोई फैक्ट्रियाँ लगवा कर और उसमें छात्र नौजवान को, सारण के छात्र नौजवान को नौकरी दिलवाने का काम करूँगा।
हम्म। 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 हम्म।
यही मेरा <clears throat> यह हमारे यहाँ जो तीन साल का रिजल्ट निकलता है, जयप्रकाश यूनिवर्सिटी, छपरा, सिवान, गोपालगंज <clears throat> तीन डिस्ट्रिक्ट का वो है।
हम्म। पाँच साल, छः साल। हम्म।
छः साल सात साल पर उसमें का रिजल्ट निकलता है।
हम्म। हम्म।
बहुत ज़्यादा उसमें भी घोटाला हुआ है।
हम्म।
<clears throat> उसको उजागर करूँगा और तीन साल के तीन साल पर उसका रिजल्ट अब आएगा।
हम्म। हम्म।
और उसमें बहुत ज़्यादा हमारे माननीय सांसद का हाथ है। छः साल इसी तरह नहीं हुआ है, बहुत ज़्यादा <clears throat> इतना ना घोटाला उसमें भी हुआ है जिसका जवाब नहीं, इसका पर्दाफाश होगा।
अच्छा। सांसद महोदय कहाँ थे? हम्म। सांसद महोदय कहाँ थे?
जब कफन में एक पॉकेट है ये नहीं है तब इतना लुटाई हो रहा है।
हम्म।
माननीय प्रधानमंत्री कितना अच्छा कौशल विभाग बने, मंत्रालय बनाकर और दिए। एक ठो दामोदर सिंह जो अफौर का है, उनका साढ़े छः या सात बीघा जमीन, बहुत बहुमूल्य जमीन है, सड़क के बगल में जमीन है, उसमें बहुत अच्छा पैदा माने होता था और वो उनसे लिया गया और उनका साठ साठ सत्तर या अस्सी लाख रुपया आज तक बकाया है, एक रुपया उनको नहीं मिला।
हम्म। हम्म।
वह जमीन बंजर के तरह हो गया है।
हम्म।
उस शायद सुनने में आया है <clears throat> कि कहीं केस उस किया है हाई कोर्ट या कहाँ कहीं, यही काम किया है। हमेशा यह एक कबूतर के समान है, कबूतर अपना बाढ़ मनाता है, लेकिन यह ऐसा कबूतर है कि कबूतर कबूतर को खाता नहीं है, लेकिन ये कबूतर को भी खाते हैं।
हम्म।
यह ऐसा कबूतर है कि कबूतर को भी खाते हैं।
तो एक आखिरी सवाल से इसको खत्म करेंगे। देखिए, बहुत लोगों का आपके क्षेत्र का ये सवाल है कि Rudy जी और आपके बीच में दुश्मनी थोड़ी बढ़ गई है, लड़ाई बढ़ गई है, और इसी वजह से Rudy जी को हराने के लिए आप मैदान में उतर गए हैं। कितनी सच्चाई है?
<laughs> हम हराने के लिए थोड़ा लड़े हैं, हम जीतने के लिए लड़, लड़ रहे हैं।
हम्म।
और चार जून को जानकारी होगा जो हम हराने के लिए लड़े हैं कि जीतने के लिए लड़े हैं।
हम्म। हम्म।
हमारे सांसद ऐसा है कि पूरे छः विधानसभा का पैसा अपना गांव में पोखरा में लगाए है, बीस या पच्चीस करोड़ रुपया।
हम्म।
एक हॉस्पिटल बनवा रहे थे पहले शिलान्यास उसका कि अपना माँ के नाम पर औने पौने भाव में वहाँ का लोग जमीन दे दिया कि हमारे गांव में बहुत बड़ा हॉस्पिटल बन रहा है, और प्रभा देवी नाम से वो हॉस्पिटल का शिलान्यास हुआ और वह आज तक नहीं बना।
हम्म। हम्म।
वह हो गया कमेटी हॉल, वह किराया पर रेंट पर भी जाता है, तीन लाख या चार लाख पर जाता है, और कोई वहाँ सुविधा नहीं है, कोई डॉक्टर नहीं है, कुछ भी नहीं है।
हम्म।
और हमारे सारण जिला में ऐसा कोई ऐसा कोई डॉक्टर नहीं है जो इमरजेंसी टेकअप करके उसको ही कर ले। कोई जाता है तो तुरंत रेफर टू पीएमसीएच कर देता है।
हम्म।
हम अगर जीतते हैं तो इस सबको हम सुधार करने का काम करेंगे।
हम्म।
और जितना जो बोल रहे हैं अगर ये नहीं किए तो हम पाँच साल रहने के लायक नहीं है। मैं चार साल में अपना रिजाइन दे, दे दूंगा, इस्तीफा दे दूंगा।
हम्म। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो देखिए, Saran Loksabha सीट की लड़ाई जो है बेहद दिलचस्प पहले से ही बनी हुई है। Rudy के सामने इस बार लालू यादव ने बेटी को मैदान में उतारा है, लेकिन एंगल जो है वो त्रिकोणीय भी बनेगा, क्योंकि चोकर बाबा अमनौर के पूर्व विधायक मैदान में उतर चुके हैं, नामांकन की तारीख भी घोषित कर दी है। अब दंगल कैसा होगा, कौन जीतेगा कौन हारेगा, ये तो चार जून को पता चलेगा। शायद कुछ कहना चाहते हैं।
<clears throat> मैं आपके चैनल के माध्यम से जनता जनार्दन को प्रणाम करते हैं और आशीर्वाद मांगना चाहते हैं कि आप लोग हवा हवाई को छोड़कर और धरातल के नेता में ने, नेता को चुनिए और नेता नहीं लीडर को चुनिए।
हम्म। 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 हम्म।
नेता का मतलब जो जो कहता है वो करता नहीं, वो कभी नहीं करेगा।
हम्म।
और लीडर वही होता है जो नीडर, उसको डर भय नहीं होगा, वो वही लीडर है।
हम्म।
चोकर बाबा डरने वाले नहीं है। बारह बजे रात के भी कोई हमारे यहाँ सूचना देते हैं तो हम उसी वक्त मित्र एक ठो थे उनके, हमारे माननीय सांसद का मित्र थे पूर्व मुखिया ओम पर, ओम पर, ओम प्रताप सिंह उर्फ बबुआ जी, उनको हार्ट में थोड़ा दर्द हुआ, हमको फोन आया बारह बजे रात में और हम यहाँ से गए और उसी रात में उठा कर ले गए गरखा, गरखा से पटना और वहाँ दिल्ली तक ले गए और उनका इलाज करवाए हम।
हम्म। हम्म।
उनका अपना मित्र है, ये पटना में गए खाली कपार सुगरा दिए।
हम्म।
यही तो है। तो मैं जनता जनार्दन से मैंने आशीर्वाद लेना चाहता हूँ और आशीर्वाद दीजिए और अपने दुख और सुख में हमको खोजिए और हम दिन रात आपके साथ में हैं। हम माने दिल्ली में रहने वाले नहीं हैं। आप लोगों को तो मालूम हो गया कि पटना में भी आप लोग भेजे थे तो पटना जब जितना दिन विधानसभा चलता था उतना ही समय रहते थे फिर क्षेत्र में।
हम्म।
वही हाल हम करेंगे, दिल्ली हम नहीं रहेंगे। जब तक सांसद चलेगा, लोकसभा चलेगा, तब तक मैं दिल्ली रहूँगा और उसके बाद आपके दुख और सुख में कंधा में कंधा मिला कर चलने का काम करूँगा। मेरा प्रणाम सभी जनता को।
तो देखिए, दुख और सुख में कंधा से कंधा मिलाकर चलेंगे। saran loksabha से प्रत्याशी बन मैदान में उतर रहे हैं चोकर बाबा, पूरे जनसंपर्क में लगे हुए हैं, चारों तरफ लगातार कई महीनों से घूम रहे हैं। हालांकि इनके बारे में आमतौर पर एक चर्चा है कि कभी भी कहीं भी किसी को जरूरत हो तो साथ जरूर खड़े होते हैं, वहां पहुंचते जरूर हैं। अब देखना है कि इस चुनावी दंगल में जो माहौल आमने सामने का है और ये त्रिकोणीय बना रहे हैं तो जनता इनके पक्ष में कितनी खड़ी होती है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।